नमस्कार दोस्तों, bahujan samaj party ने तीसरे फेज़ के लिए अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। तिरपन उम्मीदवारों की सूची जारी की गई है, जिसको एक मिनट के भीतर आप जल्दी जल्दी से जान लीजिए। हाथरस से संजीव कुमार काका को टिकट दिया गया है, सादाबाद से अविन शर्मा को टिकट दिया गया है, ठाकुर अवधेश कुमार सिंह को सिकंदरा राऊ से टिकट दिया गया है, टूंडला से अमर सिंह जाटव हैं, जसराना से सूर्य प्रताप सिंह हैं, फिरोजाबाद से बबलू कुमार राठौर हैं, सिकोहाबाद से अनिल कुमार यादव हैं, सिरसागंज से राघवेंद्र सिंह हैं, कासगंज से प्रभुदयाल सिंह राजपूत हैं, आमापुर से सुभाष चंद्र शाक्य हैं, पटियाली से नीरज मिश्रा हैं, अलीगंज से साउद अली खां उर्फ जुनैद मियां हैं, एटा से अजय सिंह यादव हैं, मरहरा से योगेश कुमार शाक्य हैं, जलेसर से आकाश सिंह जाटव हैं, मैनपुरी से गौरव नंद सविता हैं और भोगांव से अशोक सिंह चौहान हैं, किसनी से प्रभुदयाल जाटव हैं, करहल से कुलदीप नारायण हैं। करहल मतलब अखिलेश यादव के खिलाफ कुलदीप नारायण चुनाव लड़ेंगे करहल से bahujan samaj party की तरफ से। तो ये अभी 19 नाम हैं। बीसवां नाम है फर्रुखाबाद की कायमगंज सीट से दुर्गा प्रसाद चुनाव लड़ेंगे, फर्रुखाबाद से विजय कुमार कटियार चुनाव लड़ेंगे, छिबरा मऊ से श्रीमती वहीदा बानो जूही चुनाव लड़ेंगी, तिरवा से अजय कुमार वर्मा लड़ेंगे, कन्नौज से समरजीत सिंह दोहरे लड़ेंगे, जसवंत नगर से ब्रजेंद्र प्रताप सिंह लड़ेंगे, इटावा से कुलदीप गुप्ता लड़ेंगे, भरथना से कमलेश अंबेडकर लड़ेंगे, दिबियापुर से अरुण कुमार दुबे लड़ेंगे, औरैया से रवि शास्त्री दोहरे चुनाव लड़ेंगे, रसूलाबाद से सीमा संखवार चुनाव लड़ेंगी, अकबरपुर रनिया से विनोद कुमार पाल लड़ेंगे, सिकंदरापुर लाल से लालजी शुक्ला लड़ेंगे, बिल्हौर से मधु सिंह गौतम लड़ेंगे, बिठूर से रमेश सिंह यादव लड़ेंगे, कल्याणपुर से अरुण कुमार मिश्रा चुनाव लड़ेंगे, गोविंद नगर से अशोक कुमार कालिया, सीसामऊ से रजनीश तिवारी, किदवई नगर से मोहन मिश्रा, कानपुर कैंट से मोहम्मद सफ़ीन खान, महाराजपुर से सुरेंद्र पाल सिंह चौहान लड़ेंगे, घाटमपुर से प्रशांत अहिरवार चुनाव लड़ेंगे, माधोगढ़ से शीतल कुशवाहा चुनाव लड़ेंगी, कालपी से श्यामपाल उर्फ छुन्नापाल चुनाव लड़ेंगे, उरई से सत्येंद्र प्रताप अहिरवार चुनाव लड़ेंगे। ये हुई चवालीस सीटें। पैंतालीसवीं सीट है झांसी की। झांसी की बबीना से दशरथ सिंह राजपूत चुनाव लड़ेंगे, झांसी नगर से कैलाश साहू लड़ेंगे, मौरानीपुर से रोहन रतन अहिरवार चुनाव लड़ेंगे, करौठा से वीर सिंह गुर्जर चुनाव लड़ेंगे, ललितपुर से चंद्र भूषण सिंह बुंदेला चुनाव लड़ेंगे, महरौनी से श्रीमती किरण चुनाव लड़ेंगी, हमीरपुर से राम फूल निषाद लड़ेंगे, राठ से प्रसन्न भूषण अहिरवार लड़ेंगे और महोबा से श्री संजय कुमार साहू चुनाव लड़ेंगे। तो ये तिरपन उम्मीदवारों की लिस्ट और bahujan samaj party की तरफ से जारी की गई है। अभी और चौथे, पाँचवें, छठे, सातवें चरण के लिए और लिस्टें जारी होंगी, जिस जिस तरीके से लिस्टें आती जाएंगी हम आपको बताते जाएंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए Bharat Ek Soch.
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat Ek Soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।